अब ये चोटे वाले टॉप ड्रॉ में देख तो डाइपर्स यह रखी हूए है और यह है वाइच जो मैं रूटीन में यूज सक्रें ओर और आपर्स हैं ओर ये वाले जो पैकर्ट में वह है नाइट डाइपर्स और को दिखाई थी किट अपनी न्यूबॉर्ण इसेंशल वाली वीडियो में तो वो है वो एक बॉडी लोशन है यह काला कर डाइबर बैक के लिए एक्चिलिय टिशू सेकेंड रॉआ में गाई इसकी मेडिसिन्स हैं जादा तर ब До we website कैमेला की कैमीला की 5 का ओर इस्ली यहां से गॉम महोगे तो एसली में आ ओपन हो पिशय और ये एक डोस आप एक दिन में बेवी को दे सकते हो जब बेवी प्री इंड इनमे उसको प्रॉबलम हो रहा है कैमीला है यह Carmina मैं आपको बता देती हूं यह में का बॉक्स है तो इस पर सब कुछ लिखा हुआ है तो यह देखे लिखा है टी दिंग के लिए है वन तो थर्टी मन्स के बेबी को आप दे सकते हो पैनफुल गम्स में हेल्प करते है तो यह बहुत अच्छा है तो यह भी होमियोपथिक मेड तो उसमें से एक है जिसमें जो हमने कायला का मैनिक्रा पेडिक्रा करने के लिए यूज किया था तो उसके नेल्स में बहुत मैल भस रही दी यह है वो थर्मोमीटर जो मैं आपके जिसका पैने पैक तिखाया था दूसरे ड्रॉर में पढ़ा हुआ था पैकेजिंग तो यह है वो थर्मोमीटर और यहां से फोर हेड पे टच करो तो तेंपरेचर आ देता और यह रिमॉफ कर सकते हो हमने रखा हुआ था कि इसकी स्क्रीन पे स्क्राच इस ना आए इसके अलावा यह बहुत क्यूट चीज पढ़ी है इसमें मैंने यही रखा हुआ था और यह बेसिकली काईला के फुट और हैंड का प्रिंट लेने के लिए इसमें दो ऐसे थे यह था इंक वाला पैड जिससे और यह बहुत अच्छा है यह मैंने आमेजान से लिया था इस इसमें बिल्कुल भी बेबी के हाथ पे या पैर पे इंक लगती नहीं है और यह प्रिंट आ जाता है इसमें आई रिमेंबर फुट प्रिंट तो बहुत अच्छा आया है लेकिन जो हैंड का प्रिंट यह इतना अच्छा नहीं क्योंकि बेबी इन अपने हैंड हमेशा ऐसे इसे बंद करते रहते हैं तो खोल का ऐसे टच करना थोड़ा सा डिफिकल्ट हो गया था क्यूंकि काईला वस वान मन्थ जब हुमने यह लिया था तो वान मन्थ ओल बेबी का तो बहुत मुश्किल होता है करना और इसको मैं लगाने वाली हो एक फ्रेम में बहुत जल्दी अलवा काईला की एक एक एक्स्ट्रा स्पेयर वाली है यह आई थिंक ए संस्क्रीन स्प्रेय है इस रोर में तो अवाड यह पड़े हुएं काईला की बॉड़ी बॉड़ी वाश हेर एंड बॉड़ी वाश तो सेम तिंग अ हुआ और उसके अलावा यह भी है बाड़ी लोशन यह उसकी है राश क्रीम यह यह वाली संस्क्रीन अभी हम यूज्ब यूस कर रहे हैं तो यह तो क्रीम है बोटल में उसके लावा मूझत ने यह जब बहुत जोड़ी थी ना तो उसके उस मैंसाज के लिए यावल आउ इसके अलावा यह है इसका नेजल स्प्रे या बेबी नेजल केर तो यह इस मैंने उसमें भी दिखाई थी यह उसकी क्रीम है यह है उसके फुछ चेंजिंग साइड जमें डाइपर चेंज करती हूं तो बैट पर ही करती हूं तो यूस कर लेती हूं उसके ओपर रखने के उसकी यूस की नहीं है कभी भी और अब मुझे वो दे रहे नहीं है तो दे न्यू मॉम्स इसमें तो उसका इक्षाइड यूस कर लेगी यह इसकी बॉपी पिलो का कवर है यह कुछ नौरसिंग फैज हैं और यह सिलिकॉन का ब्रेस्ट पंप है जो की मैंने बहुत ही कम उस किया उसके अलावा इसकी काशिट कवर है अभी के लिए में रख रही हूं इसके अंदर इसका समर के लिए हमने उसका बीच टावल लिया था बेबी इसका वह भी यूज नहीं है ब्रांड न्यू पड़ा आज इस तो देखा गाइस आपने यह था काई लगा ड्रॉज इसम इसके सारे अकसेसरी इसके मेडिसन और फ्रिफिंग के लिए इसम टेखा हूं इसके मेडिसिंग इससो मच डिया इन फ्लेस की मैं क्या बता हूं मतलब इस ऑ्यू नहीं नहीं किया तब भी काफी ओके साल अग़ रहा है जू पी और टेखा बाग रहे है ज़र्ट आज औरे बित्सक्राइक if the world is an image in my mind सब्सक्राइब कर दोगे हैं तो मैं किसी को दे सकती हूं जिसके यूस में आए या फिर फूद स्टेंज वाले में डोनेट कर दोंगे और अब इसके डेली ख्लोज अविट से इसका डौर कुछ ऐसा दिख रहा है समर होने की वज़े से उसके पास ये शॉट वाले वन्जी बहुत सारे थे लेकिन अभी बस यही रह गए हैं बाकी सब पुराने हो गए हैं और यह सारे बॉडी सूर्स उसको अभी फिट आ रहे हैं इसमें वो फिट आ रही है और यह सारे पैर्स जो मैंने यहां सेपरेटी रखें मैं जैसे कि आपको बता है जादा ओर्गनाइजेशन की जरूरत नहीं है मैं इसमें से बस यह हैट्स बाहर निकालने वाली क्यूंकि समर जा चुकी है फॉल आ गया है कि यह सब अभी उसे चाहिए यह उसे कि इसा बाग तागल जाए और वक्रवाटी जाए तो आपको डिकाल लेते हूं कि सामने रहेंगे न तब ही उस होंगे अगर सामने नहीं नहीं होंगे तो वह इग्नोर भी उजात नहीं का प्रें इन में तो mostly आप सब में टाग लगे वे देखोगे ये काईला को gift मिला हुआ है ये उसके एक woolen hat है जो मैंने लीदी 12-24 months इस season 18 months summer का है चाहे बट यहाँ घर में ना बताया था ना heat में तो चली जाएगा तो 18 months का I'm still going to keep it in her regular closet second number वाला drawer जो है उसका so that सामने रहेगा तो डल जाएगा ये 24 months है तो ये इसको मैं भी नहीं निकालूंगी क्योंकि this will be too big this one is also for 2 years नहीं चलेगा this one is 18 months और plus this is बोला नहीं हमने खुदी ली थी काईला के लिए तो ये हम रख लेंगे separate इसके साथ थी ये बाली त्यूने इसके साथ मैंने ली दोनों साथ में थी 18 months also ये भी मैं निकालती हूँ घर के लिए ये सारे कपड़े तो घर में तो अराम से डल जाएगे ये सारे जा रहे हैं इसके अंदर ये बहुत पहले से लिए हुए गाइस मैंने काईला जब 3 months की थी 24 months की थी तब भी मैं इसके लिए थोड़ी शॉपिंग कर ली थी तो ये मैं इसको ऊपर नहीं रखना चाहती हूँ इसको मैं organize करती हूँ वेट अभी नीचे का ड्रार मैं ये सब डाल कर वापस रखतूँ इस बैग ये काफी बड़ा है तो इसमें सार समान आजाएगा जो मुझे अभी काईला के लिए फिलहाल नहीं चाहिए ये हैट उसको नेक्स्ट यर भी आएंगे इस बिग तो जब वो टू योर्स के होगी तब भी उसको आएंगे और ये वाला तो इसमाल तो इनको तो इस तो अभी और और ये नाइस काफी हथ तक हो चुका है ये बैग मैं रख दूंगे अपने बेड में इसमें तो इसी स्टोरेज की स्पेस है अने आपको दिखाया था नहीं कुछ समान देने माला है यह से यदी लगे काल देती हूं और साथ ही सारा समान हो जाएगा जो इसी क बहुत इजी होगा ये तो कायला का टॉय अभी उसको देती हो देती हूं कैसा रियाक करती है उसको तो तो तब दिखा रहते हम लोग और उसे बहुत पसंद आता है चलो फिर देखते हैं क्या रियाक करती है आपको भी दिखाती हूं कैला हागी हागी कुछ कपड़ कायला के नो बॉशिंग में भी हैं तो मैं देखती हूं वो ऐसी ओर्गनाइज करूमी जैसे आपको दिखाए हैं आफ्टर लांड्री और ये बैग मैंने आपको बताई दिया सब चूटे हो गए हैं कपड़े ये जाएगा बैड में ये तो एक्स्ट्रा पॉल्टेन है जिसमें उसका टैवी था उसको दिखाया देगा ना आपने कुछ होगे तो अब ये हैं वो बैग जो मुझे देना है और इसके अलावा में पास एक पैंपर्स का बॉक्स बरा पड़ा है न्यूबॉर्ण बेबी साइज के डाइपर्स तो ये स्टाफ और वो डाइपर्स जाएंगे उनके पास और ऐसे होगी है मेरी अप्लॉज है काईला की क्लॉ और एसे में करतें उसको ओर्गनाई इए फूर रहुग्स आउर्फ से अलाव